राहुल गांधी की संसद सदसता तो चली गई है, लेकिन उसके बाद उनके साथ पूरा विपक्ष एक साथ दिखाई दिया था ऐसा कहा जा रहा था कि इस मुद्धे पर पूरा विपक्ष एक चुट रहेगा लेकिन उसके बीच एक विवाद भी सामने आ गया है राहुल गांधी ने जब अपनी प्रेस कॉन्फरेंस की थी तो उस प्रेस कॉन्फरेंस में उन्होंने कहा था कि मैं सावरकर नहीं हूँ, मैं गांधी हूँ और गांधी कभी माफी नहीं मांगते। इस मामले में कानूनी प्रक्रिया का पालन किया जाएगा। कि कॉंग्रेस पार्टी को नर्म रुख इक्तियार करना चाहिए सावरकर पर बयान देते हुए। बीजेपी के विरोध में आप कोई भी बयान दें लेकिन सावरकर को अपने निशाने पढ़ना रहे। कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से भी यह आश्वासन ऐसा लगता है कि दिया गया है, ऐसी जानकारी निकल कर सामने आ रही है सूत्रों के हवाले से, जिसमें कहा गया है कि अब सावरकर पर उस तरह के बयान कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से नहीं दिये जाएंगे। झाल झाल